तो गाइस यहाँ पे मैंने कंघी कर लिया बाल वाल। और अब क्या कर रहे हो? मैंने अभी कहा ना बारिश आ रही है, कितने जोर की बादल देख रहे हो। तो गाइस यहाँ पे ढोकला हमारा बन करके तैयार है, आप देख सकते हो। यहाँ पे चटनी, तो चटनी बहुत ही स्पेशल बनाती हूँ मैं ढोकले के साथ, बहुत ही। तो ढोकला बनाने के लिए गाइस पहले यहाँ पे मुझे पानी रखना होगा गर्म करने के लिए। तो मेरे पास ढोकला स्टैंड नहीं है मतलब, तो मैं ढोकले को भगोने। तो हेलो जी, राम राम, गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो welcome back to our new vlog. आज का जो ब्लॉग है गाइस, मैं सुबह के 7 बजे स्टार्ट कर रही हूँ और मैं नहा धो चुकी हूँ। आज है शुक्रवार, मैंने सिर भी धुल लिया है, आप देख सकते हो। और पतिदेव यहाँ बैठे हुए हैं, नहाने के लिए बोल रही हूँ, नहीं जा रहे हैं अभी तक, फ़ोन चला रहे हैं, पता नहीं क्या देख रहे हैं। तो गाइज मैंने घर के सारे काम कर लिए आज। तो आपको बिस्तर उस्तर भी मेरा सेट ही दिख रहा होगा क्योंकि मैंने सारे काम ख़त्म कर लिए हैं, झाड़ू पोछा बर्तन कपड़े भी धुल लिए। अब यही पतिदेव नहाएंगे, इनके ही कपड़े रहेंगे। और तबीयत मेरी बहुत अच्छी है, मैं मतलब बहुत ठीक हो गई हूँ, बुखार उखार एकदम सही हो गया है। तो मैंने आज नाश्ते में क्या बनाया, क्या बनाने वाली हूँ नाश्ते में आपको दिखाती हूँ। और सब्जी मैंने बना लिया गाइस, बस आटा लगा के मुझे रोटी बनाना है, लंच तैयार करना है पतिदेव का। और नाश्ते में आज मैं क्या बना रही हूँ मैं आपको चल के दिखाती हूँ, तो आइए मेरे साथ। आज नाश्ते में ढोकला, आप देख सकते हो। कैमरा पता नहीं गाइस मेरा क्यों धुंधला धुंधला सा आ रहा है, समझ में नहीं आ रहा है। तो यहाँ पे मैंने बैटर बना करके तैयार कर दिया है गाइस, आपको दिख रहा होगा। तो चलती हूँ फटाफट से इसे बना लेती हूँ। तो ढोकला बनाने के लिए गाइस पहले यहाँ पे मुझे पानी रखना होगा गर्म करने के लिए। तो मेरे पास ढोकला स्टैंड नहीं है मतलब, तो मैं ढोकले को भगोने में ऐसे टोप में बनाती हूँ, उसमें ही अच्छे से बन जाता है, कोई दिक्कत नहीं। अगर आपके पास नहीं है तो ज़रूरी नहीं अगर आपके पास स्टैंड है तभी आप ढोकला खाओ, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो मैं कैसे बनाती हूँ जुगाड़ करके आपको भी दिखाती हूँ जुगाड़ू ढोकला। तो गाइस ढोकला बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक पतीला लिया हुआ और इसमें मैंने थोड़ा सा तेल डाल दिया। वैसे आपको ऑयल पानी में बहुत ज़्यादा दिख रहा होगा, पर ये एक चम्मच ही ऑयल है, क्योंकि सरसों का ऑयल है तो काफ़ी ज़्यादा ऐसे फैला फैला सा दिख रहा है, आप देख सकते हो पानी में ऐसे ही होता है। और यहाँ पे मैंने अपने भगोने में भी ऑयल लगा लिया। और यहाँ पे है मेरा बैटर। तो बैटर में हम डालेंगे इनो। यहाँ पे मैंने इनो रखा हुआ है, एक पूरा इनो ही इसमें हम डाल देंगे। तो गाइज हमें यहाँ एक चीज़ का ध्यान देना बहुत ज़रूरी है कि बैटर जो हमारा है बिल्कुल ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए, थोड़ा थिक होना चाहिए। और उससे ज़रूरी बात कि पानी हमारा बिल्कुल अच्छे से गर्म होना चाहिए। जब हमारा पानी गर्म होता है, हम बैटर को रखते हैं उसमें पानी में, तो वो जल्दी भाप बन जाता है, तो बहुत जल्दी हो जाता है और बिल्कुल भी कच्चापन सा नहीं आता। तो चलिए हमारा पानी जो है बिल्कुल अच्छे से गर्म हो चुका है, तो फटाफट से हम इनो को इसमें डालते हैं और बैटर को फटाफट से उसमें रखते हैं। तो आपको दिखा नहीं पाएंगे गाइस क्योंकि स्टैंड में लेके नहीं आई हूँ किचन में, और किचन में जगह भी नहीं स्टैंड रखने की, तो मैं करके फिर बताती हूँ आपको।
तो गाइस जैसे ही आप इनो को डालेंगे ना, आपका कुछ इस तरह से झाग बनना स्टार्ट हो जाएगा। और आपको ना तुरंत ही इनो को डाल के इसको अच्छे से मिक्स करके तुरंत ही रख देना है, क्योंकि ये ज़्यादा देर तक बाहर नहीं रखना है। तो मैंने इनो डाल दिया, इनो को अच्छे से करूँगी मिक्स, उसके बाद मैं फटाक से रख दूँगी। तो यहाँ पे गाइज मैंने अपने ढोकले को बिल्कुल अच्छे से सेट होने के लिए रख दिया है और आप देख सकते हो कितना जुगाड़ू ढोकला है ये। इसमें मैंने बिल्कुल भी स्टैंड भी नहीं रखा। तो गाइज आप ही बताइए, है ना जुगाड़ू ढोकला? बहुत ही जुगाड़ू है। मैं ऐसे ही बना के खिलाती हूँ पतिदेव को और ख़ुद भी खाती हूँ। मैं मोमोज़ भी ऐसे बनाती हूँ, मतलब मैं कोई भी चीज़ बनाती हूँ तो मेरे पास ऐसा नहीं है कि मेरे पास जो होता है मोमोज़ का कुकर मतलब बनाने वाला वो सब नहीं है। मैं ऐसे ही सारी चीज़ें बना लेती हूँ, मुझे अच्छा भी लगता है। कोई नहीं, हमारी परिस्थितियाँ जैसी होती है हमें उसी में गुजारा करना चाहिए। तो चलिए बना बना के मिलते हैं। पतिदेव भी नहाने चले गए हैं तो वो भी फटाफट से नहा के आ जाएंगे, तो उन्हें नाश्ता चाहिए, तो मैं बना लेती हूँ फटाफट से, फिर मिलती हूँ आपसे। बने रहे आप लोग तब तक वीडियो में। तो गाइज़ यहाँ पे ढोकला हमारा बन करके तैयार है, आप देख सकते हो। यहाँ पे चटनी, तो चटनी बहुत ही स्पेशल बनाती हूँ मैं ढोकले के साथ, बहुत ही टेस्टी लगती है दही की चटनी। यहाँ पे ढोकला, किस किस को ढोकला पसंद है कमेंट करके बताना। और यहाँ पे हमारे पतिदेव जो नाश्ता तैयार करके मैं ले आई हूँ, फिर भी उठ के नाश्ता नहीं कर रहे हैं। बताओ इतना आलसी इंसान कहाँ होगा। तो चलिए गाइस नाश्ता वास्ता करके फिर मिलते हैं आपसे, आप लोग बने रहें वीडियो में। तो गाइस यहाँ पे नाश्ता वास्ता हमने कर लिया है, पतिदेव बाहर खड़े हुए हैं बालकनी में, कपड़े वपड़े उनके मैंने निकाल दिए हैं क्योंकि वो जा रहे हैं ऑफिस। घड़ी में बज गए हैं 9, तो काफ़ी लेट हो रहा है। और सारे काम गाइस मैंने ख़त्म कर लिए हैं, कपड़े बर्तन किचन साफ़ सफाई मतलब सब कुछ ख़त्म हो गया है। बस अब पूरे दिन वीडियो एडिटिंग करना, वीडियो अपलोड करना, यही रह गया। तो आप लोग जल्दी जल्दी जाके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जिसने सब्सक्राइब। तो गाइस यहाँ पे मैंने कंघी कर लिया बाल वाल। और अब क्या कर रहे हो? मैंने अभी कहा ना बारिश आ रही है, कितने जोर की बादल देख रहे हो, क्या देख रहे हो? फंस गए क्या? बाइक कहाँ गई अपनी? उस साइड है। तो यहाँ पे गाइस घर बन रहे हैं, मोरंग वरंग आया, रेत वगैरह आया, तो भैया कितने आवाज़ हो रहे हैं। तो टाली फंस गई है तो वही देख रहे हैं। और गाइस मैं आपको बैक कैमरे से दिखाती हूँ, इतने तेज़ बादल हो रहा है। तो गाइस यहाँ पे पतिदेव देख रहे हैं ट्रैक्टर। बताओ ऐसा कौन ट्रैक्टर देखता है। तो बूंद आ चुकी है, बारिश स्टार्ट हो गई है गाइज। मैं आपको दिखाती हूँ, मेरे हाथ पे भी पानी पानी हो रहा है। बाबू आपके शर्ट पे बिल्कुल ही पता लग रहा है कि हाँ बूंद पड़ रही है, देखिए।
अच्छा चलो राज चलो।
तो गाइज यहाँ पे हो रही है बारिश और पतिदेव कह रहे हैं जाओ नहा लो। बताओ मैंने आज ही सिर धुला, मैं कैसे नहा लूँ, कैसे नहा लूँ? हाँ या बाबू मेरे बाल देखना, ये पकड़ के छुड़ाना छुड़ाना। हाय राम, एक मिनट दियो। गाइस मेरे बाल देखना ऐसे खड़े खड़े कैसे टूट रहे हैं। अय्यो मतलब बालों की प्रॉब्लम बहुत हो रही है। और मैं आपको दिखाती हूँ बूंद कैसे पड़ी हुई है हमारी ग्रिल पे। तो गाइज़ यहाँ पे मौसम बिल्कुल ही ख़तरनाक हो गया है, कमरे में बिल्कुल अंधेरा छा गया। आपको दिख रहा होगा वो गेट भी खुला है और ये भी खुला है, टीवी भी चल रही है, फिर भी कमरे में बिल्कुल अंधेरा हो गया क्योंकि मौसम इतना ख़तरनाक हो रहा है ना, मैं आपसे क्या ही बताऊँ। बहुत प्यारा मौसम हो रहा है। तो चलिए अगर बारिश होती है तो आपको दिखाते हैं। तो हेलो गाइज, आ गई मैं छत पे और छत पे इतना सुहाना मौसम हो रहा है ना, इतना प्यारा वेदर है, क्या ही बताऊँ। तो मैं आपको बैक कैमरे से दिखाना चाहती हूँ क्योंकि मैं बहुत खुश हूँ मौसम देख करके। तो यहाँ का जो मौसम है गाइज आप देख सकते हो कितना प्यारा और कितना घना बादल है। वाओ, काफ़ी तेज़ वाली बारिश आएगी क्योंकि ऐसा लग रहा है, और बारिश हो भी रही है हल्की हल्की। आप छत देख सकते हो भीग गया। यहाँ पे कबूतरें भी इंजॉय कर रही हैं फुल। बाबू गुड़हल में इतना सारा पानी भर दियो यार, वो सूख जाएगा कि नहीं पौधा? तुम्हें पता है बारिश का मौसम हो, उसमें क्यों पानी डाल देते हो? आज फूल नहीं था गुड़हल में। तो गाइस आ गई है बहुत तेज़ वाली बारिश और मैं जा रही हूँ बारिश में नहाने क्योंकि मुझे घमौरियाँ हुई हैं। देख आप, मतलब आपको दिखेगा नहीं, बहुत छोटी छोटी सी हैं। तो मैं नहा लेती हूँ, इससे कहते हैं ना बारिश के पानी से घमौरियाँ चली जाती हैं। तो मैं नहा के फिर मिलती हूँ आपसे।
मम्मी कह रही थी मेरा पानी तो नहा रहा है,
तो गाइस आप देख सकते हो हमारे यहाँ बहुत तेज वाली बारिश हो रही है, पूरा भर गया है पानी पानी। किस किस के यहाँ बारिश हो रही है?